Hello friends, good morning and नमस्ते। कैसे हो आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो ना बृहस्पतिवार की सुबह से स्टार्ट हो रहा है। चाय जो है ना वो हो गई है, नहीं चाय अभी बन रही है और सुबह के साढ़े छः बज रहे थे। तो अब मैंने जस्ट पानी वानी पानी वगैरह पिया था। उसके बाद मैं यहाँ पे बना रही हूँ चाय और आंटी भी आ गई थी तो आंटी बर्तन वगैरह धो रही थी। और आज ना हस्बैंड को जल्दी जल्दी जाना है काम पे, तो इसीलिए ना मैं सुबह सबसे पहले नाश्ता ही बनाऊंगी। मतलब अभी चाय पी लेंगे फिर उसके बाद बनाऊंगी नाश्ता, क्योंकि आपको पता ही है कि बिना चाय पिए है ना वो काम तो होता नहीं है कुछ भी। तो बस एक कप चाय जब पी लेती हूँ ना उसके बाद फटाफट फटाफट सारे काम ना मैं नॉन स्टॉप मतलब बिना रुके मैं सारे काम कर लेती हूँ। तो अपने लिए भी चाय छान दी यहाँ पे, हस्बैंड अभी सो रहे हैं उनके लिए भी चाय छान दी है और आंटी के लिए भी चाय मैंने बना दी है। तो जब आंटी काम कर रही होती हैं तो उस टाइम चाय बनाती हूँ तो उनको भी दे देती हूँ। और हस्बैंड सो रहे थे तो यहाँ पे मैं उनको उठा रही थी कि उठ जाओ, चाय बन गई है और आज आपको काम पे जल्दी जाना है तो उठ जाओ। मतलब उनको चाय, मतलब मैंने चाय पी ली, चाय रखी थी बहुत देर तक, फिर वो उठे थे बाद में। और ऑस्कर भी उनके पास जाके बैठ गई थी उठाने के लिए कि पापा उठो मुझे वॉक पे ले चलो। तो चलिए चाय वगैरह हो गई है और घर का भी सारा झाड़ू बर्तन पोछा वगैरह आंटी करके चाय चाय पी के वो भी चली गई। और मैं अब आ गई हूँ किचन में नाश्ता बनाने के लिए। तो नाश्ते में ना हस्बैंड ने ना मतलब दाल चावल रोटी वगैरह वो सब नहीं खाएंगे, अभी बहुत सुबह सुबह का ही टाइम था। तो उन्होंने बोला ना कि सैंडविच बना दो आलू की, तो उसी के लिए ना मैं यहाँ पे चार आलू रख रही हूँ बॉईल करने के लिए। और तो फिर आज ना आलू की जो सैंडविच होती है ना वो मैं बनाऊँगी। तो उधर मैंने आलू रख दिया है और मैं इधर एक प्याज और दो हरी मिर्च को पतला पतला चॉप कर लूँगी आलू में ना मिक्स करने के लिए। तो चार पांच सीटी ना लग गई थी आलू में, मुझे लग रहा कि आलू है ना उबल ही गया होगा। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सीटी और बचा था तो मैंने चम्मच से निकाल दिया। और जो मेरा स्टेनर है ना, जो Vegetable stainer, तो जब मुझे आलू वगैरह छीलना होता है ना तो उसी में डाल के ऊपर से ठंडा पानी चला देती हूँ, तो जल्दी से ठंडा हो जाता है। और यहाँ पे मैं, मैं बिल्कुल गरम गरम आलू है ना वो छील रही हूँ क्योंकि इतना टाइम नहीं है कि उसको ठंडा होने के लिए पहले मैं रख दूँ। तो थोड़ा थोड़ा ठंडा ठंडा पानी डाल डाल के ना उसको मैंने छील लिया है। और एक आलू तो बिल्कुल फैल गया था, मतलब ख़राब ही हो गया था। चार में से तीन आलू थे लेकिन काफ़ी थे। पहले तो मुझे लग रहा था कम ना पड़े, लेकिन जब मैंने उसको मैश किया ना तो काफ़ी थे। और उसके बाद से मैंने उसमें जो प्याज और हरी मिर्च काटी थी वो डाल दिया है और नमक, हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाला है। हल्दी भी बहुत ही कम, थोड़ा सा बिल्कुल कलर के लिए थोड़ा सा बिल्कुल डाला है। और उसके बाद आलू को मैश कर लिया। बहुत ज़्यादा मैश नहीं किया है कि एकदम हलवा जैसे, थोड़े थोड़े ना आलू के खड़े खड़े पीस भी हैं इसमें।
और यहाँ पे मैंने ले लिया है ब्रेड और उसके बाद से आलू उसमें लगा दिया है। अब मैं ना थोड़ा सा घी ना इसके ऊपर डालूँगी, आलू के ऊपर थोड़ा सा घी डाल दूँगी ताकि जब मैं इसको सेकूँ ना तवे पे तो अंदर भी घी का स्वाद चला जाए, आलू अंदर से भी अच्छे से सिक जाए। और एक ब्रेड के अंदर के स्लाइस पे भी मैंने घी ना लगा दिया है। इसके बाद से इसी तरह से जो दूसरा सैंडविच है वो भी मैंने बना लिया है। हस्बैंड के लिए दो बना रही हूँ, अपने लिए मैं सैंडविच नहीं बनाऊँगी, सिर्फ हस्बैंड के लिए ही बना रही हूँ। और यहाँ पे मैंने देसी घी लगाया और उसके बाद से ब्रेड को रख दिया है सेकने के लिए। दो, दोनों ब्रेड को एक ही साथ करके सेक रही हूँ। तो एक साइड ना अच्छे से सिक गया था, लाल हो गया था बिल्कुल। फिर मैं थोड़ा सा और घी लगाऊंगी ताकि ना दूसरे साइड पे भी अच्छे से सिक जाए। और घी में सिका हुआ ब्रेड हो या फिर सैंडविच हो ना, कोई भी चीज़ हो, अब बहुत ज़्यादा स्वाद लगती है, उसका जो स्वाद है ना वो बढ़ जाता है, टेस्टी बहुत लगती है। तो देखिए जब सैंडविच है ना ऑलमोस्ट बन के तैयार है, मैं इसे अच्छे से दबा दबा के सेक लूँगी ताकि ना ये अंदर से भी अच्छे से सिक जाए। तो सैंडविच मेरी बन गई है और ये आलू का देखिए मिक्सचर थोड़ा सा बच गया था, तो मैंने सोचा ना इसकी ना मैं सब्ज़ी बना लेती हूँ और उस सब्ज़ी ना मैं खा लूँगी चावल के साथ। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई में डाला है ऑयल, उसके बाद जीरा डाल दिया है और फिर मैंने कड़ी पत्ता लेकर आई थी तो वो मैंने डाल दिया। उसके बाद ये जो आलू, उस हल्दी, नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर मैंने थोड़ा थोड़ा और डाला है, थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल दिया है क्योंकि उसमें आलू में उतना ज़्यादा मसाला नहीं था, तो इस वजह से थोड़े थोड़े मसाले और ऐड किए हैं। उसके बाद थोड़ा सा आलू था तो उसको तेल में अच्छे से मिक्स करके भून लूँगी एक दो मिनट तक। और उसको अच्छे से भूनने के बाद अब मैं उसमें ऐड कर दूँगी पानी। और ये सब्ज़ी ना मैंने खाया था, इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनी थी ना कि मैं बता नहीं सकती हूँ। और मैंने एक छो, छोटा सा टमाटर ना काट के ऊपर से ऐसे ही डाल दिया था। अब मैं इसको ढक के रख दूँगी और ये बहुत ही जल्दी मुश्किल से तीन से चार मिनट में ना ये सब्ज़ी बन के तैयार हो गई थी। देखिए, देखने में ही अच्छी, बहुत अच्छी लग रही थी, खाने में सच में बहुत अच्छी लग रही थी। मैंने तो चावल के साथ खाए तो मुझे तो मज़े आ गए। तो किचन का काम मेरा मतलब नाश्ते का काम है वो हो चुका है। मैं आ गई हूँ बेडरूम में बेड वगैरह सही करने के लिए। तो क्योंकि सुबह के टाइम पे मैंने ना बेड ठीक नहीं किया था, मैं डायरेक्ट किचन में चली गई थी नाश्ता बनाने के लिए। तो देखो मैं ऐसे ही करती हूँ, मैं अपना टाइम देखती हूँ और हस्बैंड का जाने का टाइम देखती हूँ कि उनको काम पे कब जाना है, तो मैं उसके हिसाब से अपने घर और किचन के काम को ना एडजस्ट करती हूँ। अगर उनको जल्दी जाना रहता है तो मैं नाश्ता वगैरह का काम फ़र्स्ट प्रायोरिटी फिर नाश्ते को देती हूँ, सेकंड प्रायोरिटी फिर घर के काम को देती हूँ। अगर वो लेट से जाते हैं तब मैं अपना पहले घर साफ़ कर लेती हूँ। तो चलिए मेरा बेडरूम मैंने साफ़ कर लिया। उसके बाद से ये सोफ़ा है ना, इसको मैंने कल ब्रश से नहीं झाड़ा था, कल मैंने इसको एक्चुअली झाड़ा ही नहीं था, तो आज मैं इसको ब्रश से झाड़ दूँगी। और सोफ़ा कवर भी मुझे लेना है, लेकिन मैं पहले सोच रही थी ना कि थोड़ा सा ही बारिश ख़त्म हो जाए, उसके बाद मैं सोफ़ा क्लीन करवा लूँ, फिर मैं सोफ़ा कवर लूँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और उसके बाद से ना इसी ब्रश से ही हर जगह आज मैं डस्टिंग कर रही हूँ। तो ये ब्रश ना बहुत अच्छे, इसके जो ब्रिसल्स हैं वो बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट हैं, तो सारे डस्ट ना निकल जाते हैं हर जगह से। तो देखिए टीवी के ऊपर साइड में, नीचे के साइड पे मैं इस ब्रश से ही साफ़ कर रही हूँ, स्क्रीन पे नहीं, साइड साइड पे, ताकि जो भी जाले वगैरह जहाँ जहाँ भी लगे हैं ना वो सब अच्छे से क्लीन हो जाए। तो इस कमरे की पूरी अच्छी तरह से डस्टिंग है ना वो हो चुकी है। और ये जो मेरा मैट है इसको भी मैं उसकी जगह पे बिछा दूँगी। सुबह जब झाड़ू पोछा लगता है तो वहाँ से हट हट जाता है, उसके बाद से जब मेरी मेड काम करके चली जाती है तो उसके बाद से मैं इस कमरे को ना पूरा सेट कर देती हूँ। और पूरा कम कमरा उधर सेट हो चुका है। इधर फिर मैं आ गई हूँ bathroom में। आज मुझे करनी है bathroom की क्लीनिंग। और अभी तो मैंने दो तीन दिन हो गया था bathroom क्लीन नहीं किया था आज, बट आज मुझे bathroom की क्लीनिंग करनी है। और ये हार्पिक से ही साफ़ कर देती हूँ मैं। तो मैं ऐसा नहीं कि हार्पिक ला के मुझे वेट नहीं करना पड़ता है कि बहुत देर तक वेट करना पड़े, और क्योंकि साफ़ ही रहता है तो थोड़ा थोड़ा ऐसा हार्पिक डालती हूँ ना और पूरी अच्छी से क्लीन हो जाती है। बहुत ज़्यादा मुझे ना मेहनत भी नहीं करनी पड़ती है। इसीलिए सफाई ऐसी करो कि आपको बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़े। उसके लिए यही होता है कि रोज़ थोड़ी थोड़ी सफाई करो तो घर है ना साफ़ रहेगा और को, कोई भी चीज़ ज़्यादा यूज़ नहीं होगी। हार्पिक भी है जो मेरा ना, मैं आपको बता रही हूँ, मैं हार्पिक या आपको याद होगा मैं गई थी जब पिछले महीने सामान लेकर आई थी एक लीटर हार्पिक, उसी से मेरा पूरा एक महीना निकल गया है। और मैंने हर दूसरे तीसरे दिन अपना bathroom भी धोया है। एक लीटर हार्पिक से पूरा मंथ मेरा इजीली निकल गया है। तो सफाई के साथ साथ सामान की भी बचत मेरी हो जाती है। और bathroom वाथरूम धोने के बाद से मैं यहाँ पे आ गई हूँ नहा के।
तो फ्रेंड्स अभी बज रहे हैं शाम के सात और मैं वॉक करने के लिए आ गई हूँ। हिम्मत तो बिल्कुल नहीं हो रही थी कि मैं वॉक करूँ क्योंकि इतनी गर्मी लग रही थी, मन ही नहीं कर रहा था वॉक पे आने का। फिर मैं आई गई जैसे तैसे, थोड़ा सा वॉक कर लूँगी, नहीं तो घर में बैठे बैठे टाइम वेस्ट होता। हिमांशु को ही बोला मैंने चलो आप भी चलो, लेकिन उसने हिमांशु ने बोला मैं पंद्रह बीस मिनट बाद आऊँगा, लेकिन अभी मुझे आधा घंटा हो गया है लेकिन वो आया नहीं है, लगता नहीं कि वो आएगा। वॉक करने में बहुत आलस दिखाता है वो। सबसे बड़ी बात तो ये है कि वॉक करके जाऊंगी, फिर घर पे बनाना है मुझे खाना, और खाना बनाने का मेरा बिल्कुल मन कर नहीं रहा है। तो सोच रही चावल बना दूंगी और सब्ज़ी बना दूंगी बस, और कुछ नहीं बनाऊंगी। ज़्यादा से ज़्यादा दाल बना सकती हूँ, रोटी नहीं बनाऊंगी आज मैं क्योंकि बहुत गर्मी है।
तो मैं वॉक करके फटाफट आ गई हूँ घर पे और हाथ हाथ वगैरह धो लिया है और हस्बैंड ने यहाँ पे अपना कुछ गर्म पानी वगैरह पी रहे थे, कुछ पाउडर डाल के उसमें। और मैं ये <clears throat> ये सोच के आई थी कि घर पे जाऊँगी, फटाफट दाल चावल सब्ज़ी ना बना दूँगी, जल्दी से बन जाएगा। लेकिन हस्बैंड ने बोला क्या बना रही है, तो मैंने बोला दाल चावल सब्ज़ी बना देती हूँ और क्या। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं मुझे ना आ, मुझे पराठे खाने हैं। मैंने कहा पराठे खाने हैं मतलब रोटी एक बार बोलते तो मुझे समझ में भी आता कि चलो रोटी बोल रहे हैं, ये तो डायरेक्ट मतलब एक लेवल और ऊपर पहुंचा दिया। मैं तो बिल्कुल अब मैं क्या करती, मुझे तो रोटी फिर मतलब पराठे बनाने ही पड़ते। हस्बैंड बोला नहीं मुझे पराठे भी खाने हैं और राइस भी खाना है, तो फिर मुझे राइस भी बनाना है और मुझे पराठे भी बनाने हैं। और इतनी गर्मी लग रही है मैं आपको बता नहीं सकती, इतनी आप लोग समझ सकते हो, हाउस वाइफ हो आप लोग भी समझ सकते हो, किचन में शाम के टाइम पे काम करना या दिन में भी काम करना कितना ज़्यादा मुश्किल होता है। तो खैर खाना तो देखो हम लोगों को बनाना ही है, चाहे कितनी भी गर्मी लगे, और एसी में तो बैठ के खाना नहीं बनेगा, उसके लिए हमको बाहर ही आके खाना बनाना पड़ेगा गर्मी में। तो यहाँ पे ना मैं आलू और बोड़ा की रसेदार सब्ज़ी बना रही हूँ। तो यहाँ पे कढ़ाई ले ली, उसमें मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है, इसमें ना मैंने डाल दी है राई, राई से तड़का लगा के बना रही हूँ सब्ज़ी। और इसमें प्याज और लहसुन को मैंने कूटा हुआ है वो मैंने एक साथ डाल दिया, और तीन हरी मिर्च डाली है और एक डाला मैंने कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ता मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसीलिए मैं ज़्यादातर ना कढ़ी पत्ता मैं यूज़ करती हूँ अपने खाने में। और एक टमाटर काटा था, उसमें मैंने जो हमारे बेसिक मसाले होते हैं ना वो सब मैंने ऐड कर दिया है, और ये प्याज और लहसुन को अच्छे से भून लिया है। उसके बाद से इसमें डाल दूँगी मसाले, और मसालों को भी थोड़ा सा पानी डाल के ढक के रख दूँगी ताकि मसाला अच्छे से दो तीन मिनट में पक जाए। जब तक उधर मसाला पकता है तब तक मैं इधर चढ़ा लूँगी चावल, क्योंकि टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। और आप मेरी टी टी शर्ट देखिए, नीचे की साइड पूरी गीली हो रखी है और पीछे भी पूरी गीली हो गई है, क्योंकि इतना ज़्यादा पसीना हो रहा है। मैं वॉक करके आई थी और बिल्कुल मैंने सांस नहीं लिया, मैं तुरंत किचन में लग गई खाना बनाने में, क्योंकि मुझे लगता है कि जितने जल्दी निपटा लो ना काम उतना अच्छा ही होता है, क्योंकि करना तो हमको ही रहता है। इससे अच्छा कि एक ही बार फटाफट सब खाना वाना बना लूँ, फिर जाके आराम से अपना बैठूँगी। तो देखिए मसाला भुन गया था, उसके बाद से मैंने सब्ज़ी को भी अभी भुनने के लिए रख दिया है। सब्ज़ी को भी मैं दो तीन मिनट तक ना मसाले के, के साथ ना दो तीन मिनट तक उसको भी भूनती हूँ, तो ना स्वाद उससे सब्ज़ी का अच्छा आता है। तो जब तक उधर हमारा हमारी जो सब्ज़ी वो भुन रही है तब तक इधर मैं फटाफट ना आटा गूँथ लेती हूँ। और क्योंकि हस्बैंड तो पराठे खाएंगे तो उधर मैंने आटा भी गूँथ लिया। तब तक हमारा जो सब्ज़ी है ना वो अच्छे से भुन चुका था। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी पानी। और मेरे हस्बैंड को खूब सारी रसेदार वाली सब्ज़ी चाहिए, उन्हें ना सूखी सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती है, रसेदार मतलब जिसमें उनका पराठा एकदम डूब जाए वैसे वाली उनको ना वैसे ग्रेवी वाली सब्ज़ी अच्छी लगती है, इसलिए मुझे सब्ज़ी में थोड़ा ज़्यादा पानी डालना पड़ता है। तो चलिए अब फटाफट अपने हस्बैंड के लिए, अपने हस्बैंड की फरमाइश पूरी करने के लिए पराठे बना लेती हूँ। और आज पराठे मैं घी में बना रही हूँ।
तो फाइनली मेरा, मेरी जो, मेरा पराठा है और खाना ऑलमोस्ट सब बन गया है, चावल भी बन गया है, सारे पराठे भी मैंने बना लिए हैं। अब मैं फटाफट सारे सामान को ना जहाँ जहाँ से निकाला था वो सब मैं किचन में सेट कर दूँगी और सब्ज़ी भी चेक कर लेंगे। तो सब्ज़ी मैंने आलू को दबा के देखा तो आलू भी पक चुका था और ग्रेवी अच्छी खासी थी जितनी हस्बैंड को मेरी चाहिए। तो यहाँ पर ना मैं उनको खाना निकाल के दे दूँगी क्योंकि उनको बहुत तेज़ से भूख लग रही थी। तो मैंने फटाफट, अब पता है मुझे सिर्फ आधा घंटा लगा खाना बनाने में, लेकिन वही होता है ना कि गर्मी को देख के मन घबरा सा जाता है। तो यहाँ पे हस्बैंड की खाने की प्लेटिंग कर दी है मैंने।
नमक देखिएगा सब्ज़ी में बस। गर्म है बहुत। सही है।
तो हस्बैंड को खाना देने के बाद मैं फिर से आ गई हूँ किचन में। किचन की कर दूँगी क्लीनिंग। अभी तो चावल सब्जी वगैरह रखी हुई है, अभी जब हस्बैंड भी खा लेंगे और मैं भी खा लूँगी ना तो ये सारे बर्तन फिर खाली हो जाएंगे और इनको सब मैं सिंक में डाल दूँगी। और जो प्लेटफॉर्म है वो मैं अभी साफ़ कर लूँगी। इसके बाद फिर मैं चली जाऊँगी नहाने के लिए क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है।
फ्रेंड्स मैं नहा के आ गई, मैं फटाफट किचन साफ़ करने के बाद नहाने चली गई। जाओ जाओ। आराम से खाओ। तो किचन साफ़ किया, उसके बाद मैं चली गई नहाने, क्योंकि किचन में हो गई थी पसीने में लथपथ, बहुत ज़्यादा गर्मी, बहुत पसीना हो गया था। अब नहा के मुझे शांति मिल रही है, अब जाके इसी में बैठूंगी, दस दस मिनट बैठूंगी, फिर मैं खाना खाऊंगी, नहीं तो तुरंत तो खाना खा ही नहीं जाएगा। तुरंत किचन से निकली, तुरंत नहाया, तुरंत खाना नहीं, थोड़ी देर आराम करके फिर खाना खाऊंगी। और अभी साढ़े आठ बज रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये था मेरा मॉर्निंग से लेके रात के डिनर तक का ब्लॉग। I hope आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, take care, good night.